जिस तरीके से mahesh Pandey को फंसाया गया लड़की के जाल में और फिर उसको होटल में बुलाया गया, फिर mahesh Pandey को वहाँ पे पीटा गया, उसकी प्राइवेट वीडियो बनाई गई, उसके यूट्यूब चैनल से लाइव आया गया, वहाँ पे vishal singh के द्वारा उसको डांटा गया। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने कंट्रोवर्सी में देखी होगी या बहुत सारे यूट्यूबर्स ने आपको दिखाया भी होगा या वीडियो आप लोग देखे होंगे। लेकिन उसके बाद क्या होता है, रिजल्ट इसका क्या होता है, वही mahesh Pandey के सपोर्ट में काफ़ी सारे यूट्यूबर्स, काफ़ी सारे खेसारी लाल के सपोर्टर्स, वहाँ तक कि खेसारी लाल यादव के राइटर अखिलेश केसरी भी mahesh Pandey के सपोर्ट में आते हैं और वहीं विवेक सिंह भी खेसारी लाल के मैनेजर mahesh Pandey के सपोर्ट में आते हैं। तो ये सारी चीज़ें अभी mahesh Pandey के सपोर्ट में आ रहे हैं कि कहीं ना कहीं एक ब्राह्मण के साथ गलत हुआ है, उसको शराब पिलाया गया है, उसको नंगा करके उसकी प्राइवेट वीडियो बनाई गई है, एक लड़की के द्वारा जाल बिछा के उसको फंसाया गया है। और वहीं पावर स्टार पवन सिंह की तरफ से भी काफ़ी ऐसे एलिगेंस लगाए जा रहे हैं। पे उनके यूट्यूबर जैसे कि मगहिया जवान, राजन सिंह मुकुट, ये सारी बातों को वाहवाही दे रहे हैं कि vishal singh ने बहुत अच्छा काम किया है। लेकिन कहीं ना कहीं ये सारा इफेक्ट जाएगा पवन सिंह पे, क्योंकि पवन सिंह हाल फिलहाल में ये अनाउंस किए हैं कि वो आरा से चुनाव लड़ेंगे अगर पार्टी टिकट देती है तो। अभी सब लोग को यही लगता है कि पवन सिंह कहीं ना कहीं चुनाव में खड़े हो रहे हैं और वो आरा से चुनाव लड़ेंगे। और ये कंट्रोवर्सी जो हो रही है ये डायरेक्ट पवन सिंह के इस पॉलिटिक्स करियर पे पड़ेगी। इसके थ्रू कहीं ना कहीं पवन सिंह की गलत छवि बनाई जा रही है और ये गलत साबित किया जा रहा है कि जितना सारा कंट्रोवर्सी हो रहा है वो पवन सिंह के द्वारा ही हो रहा है। और सच ये भी है कि ये सब कुछ पवन सिंह के इशारे पे ही हो रहा है, पवन सिंह के नज़र में ही हो रहा है। यहाँ पे mahesh Pandey भी बोल रहा था कि जब ये सब कुछ हो रहा था तो उस टाइम पवन सिंह वीडियो कॉल पे थे। कहीं ना कहीं इस इफेक्ट का पवन सिंह के पॉलिटिक्स करियर पे ज़रूर पड़ेगा। वहीं पे काफ़ी सारे लोग भोजपुरी के पवन सिंह पे ये सारे आरोप लगा रहे हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था कि एक ब्राह्मण, एक यूट्यूबर के लिए आप इतने बड़े कदम उठा लेते हैं कि उसको रूम में बुला के मारते हैं, पिटवाते हैं, शराब पिलाते हैं, उसका प्राइवेट वीडियो बनाते हैं और वायरल करते हैं। ये सारी चीज़ें गलत है। अगर वो यूट्यूबर आपको इतना ही परेशान कर रहा था तो आपको कानून का सहारा लेना चाहिए था, उसको जेल भेज देना चाहिए था। तो ये सारी चीज़ें अभी चल रही है हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में। अब आगे देखना होगा कि क्या होता है और पवन सिंह के करियर पे इसका क्या इफेक्ट पड़ता है। काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि इसका बुरा इफेक्ट पड़ेगा पवन सिंह के करियर पे। अब आगे देखना होगा कि आगे क्या होता है। बाकी आप लोग क्या कहना चाहते हैं इस कंट्रोवर्सी के बारे में, और क्या सच में पवन सिंह के निगरानी में ही ये सब कुछ हो रहा है? एक कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। मैं Dunet Yadav, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।